हलो एब्रिवान, सब्सक्राइब किजे किचन हब को और बेल आइकोन को दबाईए मेरे लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले पाने के लिए तो आज मैं बनाने जा रही हूँ पनीर चिली ये बनाने में तो बहुत असान होता है और खाने में उतना ही टेस्टी तो चलिए पनीर चिली बनाना शुरू करते हैं तो देख लेते हैं क्या क्या चाहिए यहाँ पे मैंने 300 गराम से थोड़ा सा ही कम लिया हुआ है पनीर ये होमेट पनीर है और इसमें मैंने 10 टेबल स्पून कॉन फ्लोर और 1 टेबल स्पून मैदा डाला हुआ है और यहाँ पे मैंने लिया है एक टीजपून कश्मीरी लाल मिर्च जिसमें मैंने थोड़ा सा पानी डाल कर मिक्स कर लिया है बहुत ज़्यादा घूल नहीं बनाना है बस पेस्ट के जैसे बना लेना है और ये जाएगा पनीर में इसमें मैंने कोई कलर नहीं डाला है अगर आपके पास कश्मीरी लाल मिर्च नहीं है तो आप थोड़ा सा फूज कलर डाल सकते हैं और एक चोथाई चमश मैंने नमक डाला है बहुत कम नमक डाला है अब इसे हलके हलके हातों से पूरे पनीर पर कोट कर लेंगे ये बहुत हलके हलके हाथों से coat करना है अब मैंने पैन में ले लिया है तेल इसमें हमें पनीर को fry करना है तो तेल हमारा गरम होचुका है तो अब मैं पनीर ढलना शुरू करती हूँ सारे पनीर को बिल्कुल अलग-अलग ढलना है एक में चिपका कर नहीं डालना है तो यहां पर मैं पनीर को अच्छे से fry कर ले रही हूँ चारो तरफ से अलट पलट के बहुत अच्छे से fry कर लेना इसे उपर का हिस्सा एकदम कुरकुरा हो जाता है और अंदर बहुत सॉफ्ट रहता है तो आप इसे अलट पलट के बहुत अच्छे से फ्राई कर लीजेगा तो मैं ऐसे फ्राई कर ले रही हूँ फटा फच से सारे पनीर को तो अब यहाँ पे हमारा सारा पनीर जो है वो फ्राई हो चुका है तो मैं इसे निकाल ले रही हूँ सब बाहर मैंने बाहर निकाल लिया यहाँ पे आदा इंच का टुकड़ा मैंने अद्रक का लिया है यहाँ पे आज से दस मैंने लहसुन लिया है और दो बड़ी हरी मिर्चों को मैंने बारिक काट लिया है तो यहाँ पे मैं डालती हूँ अद्रक और लेसुन इसे बस कुछ सेकंड के लिए सौटे कर लेना है तो कम से कम 30 सेकंड के लिए मैंने मीडियम हीट पे से सौटे कर लिया मैंने डाल दिया है मिर्चो को इसे भी थोड़ा सा सौटे कर लेना है तो अब मैंने लिया है, यहाँ पे एक बड़े साइज को मैंने क्यूब में काट लिया है और एक बड़ा जो सिमला मिर्च था उसे भी काट लिया है मैंने क्यूब में तो प्याज को मैं डाल दे रहे हूँ और इसे कुछ देर सौटे करूँगी यहाँ पे मैं मेंशन कर दे रही हूँ कि यह तेल वही है जिसमें मैंने पनीर को फ्राइ किया था यह करीब दो टेबल स्पून है अच्छे से चलाते हुए मैंने सोटे कर लिया है अब मैं यहाँ पे डाल रही हूँ शेमला मिच थोड़ा थोड़ा प्याज का कलर भी चेंज हो चुका है अब यह है कटा हुआ हरा प्याज थोड़ा सा है दो टेबल स्पून के करीब मैंने उसे भी डाल दिया है तो इसे दो तीन मिनट के लिए सोचे कर लेना है फिलेम मेरा मीजम ही है अब मैंने लिया एक टीस्पून सोया सॉस अब यहाँ पर मैंने उसी प्याली में एक टेबल स्पून पानी डाल दिया है अब यहाँ पर एक चोथाई चमच मैंने कूटी हुई काली मिर्चिली है इसे भी मिक्स कर लेते है और यह है रेच चिल्ली सॉस एक टेबल स्पून भरके इसे भी मिक्स कर लेते है यह दो टेबल स्पून टमाटो केचप है आप अगर मेरे तरीके से पनीर चिल्ली बनाएंगे तो आपके घर वाले तो बहुत खुश हो जाएंगे और आपको तारीफे सुनने को मिलींगी अब यह है एक टेबल स्पून विनेगर इसे भी डाल देते है और यहाँ पे मैंने लिया है एक टेबल स्पून कॉर्ण फ्लोर इसे मैं ग्रेवी तैयार करूंगे इससे और एक प्याली भरके मैंने ले लिया है पानी इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे तो यह मिक्स हो चुका है अब इसे कल्ची से चलाते हुए अच्छे से मिक्स कर लेंगे यहाँ पे मैंने मिक्स कर लिया है और इसे लगतार चलाते रहना है यहाँ पे मैंने नमक थोड़ा सा ही डाला है क्योंकि सॉसेज जो है उसमें भी नमक होती है तो नमक बहुत एहतियास से डालिए मैं इसे चला ले रही हूँ जब तक ये थिक ना हो जाए देखी ये थिक हो चुका है बहुत अच्छा इसका ग्रेवी त्यार हो चुका है ये पनीर चिली बहुत अच्छा लगता है टेस्टी लगता है बहुत ज़्यादा आप एक बार बनाएंगे तो आपको इसकी आदत जरूर लग जाएगी मेरे में थच से जरूर बनाएए रेसिपी को ट्राइ कीजिए अब इसमें कुछ नहीं ज़्यादा करना है बस हमें इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है तो लगभग हमारी पनीर चिली तयार हो चुकी है अगर आपको ग्रेवी और ज़्यादा चाहिए तो आप इसमें आधा प्याली या एक कप पानी डाल सकते हैं और इसे थोड़े दिर पकाईएगा जब ये गाड़ी हो जाएगी ग्रेवी की कंसिंचेंसी में हो जाएगी फिर आप इसे ग्रेवी बढ़ा के अराम से खा सकते हैं मैंने थोड़ा सा बारी कटा हुआ हरा प्यास डाल दिया है आपको अगर मेरी वीडियो पसंद आती हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजे वीडियो को लाइक कीजे और मेरी रेसिपी को जरूर ट्राइ कीजे और कॉमेंट करके बताइए कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी तो मिलते हैं अगले वीजियो में तब तक के लिए अल्ला हाफीज